Depression की बात जहाँ तक करूँ, कौन सी दवाई है जो आपको depression से निकाल सकती है? एक्चुअली ये केवल एक फैंसी आइडिया है कि दवाई आपको depression से निकाल सकती है, ठीक है ना। थोड़े देर के लिए अगर आपको कुछ लगता है कि कुछ फायदा हो गया तो आपको लंबे समय के लिए आपके शरीर को नुकसान हो जाता है। पहली बात, मेंटल या माइंड से रिलेटेड कोई भी डिजीज दवाई से ठीक नहीं होती, ठीक है। दूसरी बात, आ, depression क्यों होता है एक इंसान को? अगर आपके अंदर किसी सिचुएशन को झेलने के लिए काफी एनर्जी है तो आपको कभी भी depression नहीं होगा। फेलियर से लेके कोई भी आ, आपको नेगेटिविटी आपके आ, अंदर नहीं आ सकती। पहली बात तो आ, जिसे हम कहते हैं ना कि एक मायूसी का कोई रीजन ही नहीं है इस दुनिया में। या तो एक काम को आप कर सकते हैं या तो एक काम को नहीं कर सकते, और दोनों में ही मायूस होने की जरूरत नहीं। या तो आप कर सकते हैं तो आप कोशिश कीजिए, नहीं कर सकते तो उसके लिए मायूस होना बेकार की बात है। यही दो सिचुएशन है, या तो किसी काम को आप कर सकते हैं या तो नहीं कर सकते। तो एक्चुअली मायूसी का कोई रीजन ही नहीं है दुनिया में, ये हमने क्रिएट किया है। और ये कहाँ से जुड़ती है, ये कहाँ से रिलेट करता है, आपके अंदर क्या क्षमता, कैपेसिटी क्या है किसी सिचुएशन को झेलने की। अगर वो बढ़ा देंगे तो आप किसी भी सिचुएशन को झेल जाएँगे। किसी भी सिचुएशन से मायूसी या डिप्रेस फीलिंग नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। तो Kumbhak किसी भी तरीके के मेंटल डिजीज से आपको निकाल देता है। दूसरी बात, कोई भी बीमारी आपके माइंडस्केप में पहले आता है, आपका एनर्जी सिस्टम में पहले आता है, उसके बाद आपके शरीर में आता है। तो अगर आप फिजिकल रूप से प्रॉब्लम में हैं तो आप मानिए शायद नहीं मानिए, माइंड का तो इश्यू है ही। केवल डायग्नोज नहीं किया, एक्सेप्ट नहीं किया, तो ज्यादातर लोग इस दुनिया में मेंट किसी ना किसी तरीके के मेंटल डिजीज से सफर कर ही रहे हैं। कुछ लोगों को केवल डायग्नोज कर दिया गया, टैग लगा दिया गया कि भाई आपको बाइपोलैरिटी होगी, depression हो गया, स्किजोफ्रेनिया हो गया, और पता नहीं क्या क्या नाम रख रखे हैं। मैं आपको एक बात की गारंटी देता हूं, आप किसी भी तरीके के मेंटल इश्यू से आराम से निकल जाएँगे, बशर्ते बशर्ते आप थोड़ा समय दें, आप थोड़ा समय दें अपने आप को, आपका शरीर रिकवर कर जाएगा, आपका माइंड हंड्रेड परसेंट रिकवर करेगा।